नमस्कार केशान भाईयों स्वागत है मेरे चलन में आज मैं महिंद्रा यूओ टेक प्लस दो सो पैसे डिये टेक्टर और सवराज साथ सो पैंथिस एफ डबल ली टेक्टर का एक क्रीब कमपेशन वीडियो लेकर हूँ तो प्रीज वीडियो के अंदर जूरू देखिए और सब्सक्राइब करें वीडियो को स्टार्ट करते हैं सवराज साथ सो पैंथिस एफ और महिंद्रा यूओ दोनों काफी शांदा सेरीज के टेक्टर है यूओ शरीज और वैसे बात करें कंपनी की तो दोनों के पर्फोर्मस वाइज की बात करें तो दोनों 35-40 उसपर के टेक अबने ने कमपेजीजन काफिसन कर लेते हैं जीवल एलोगों को सवराज कि ब्रैंडिंग का अब को देखने को मिलेगी एंटिक लूप देखने को मिलेगा स्वेड्य और अश्रीजार बेर्स्टेंग की बैचिंग मिलेगी चाथ और लूकिंग बताऊं तो मुझे महिंद् प्रिजान बाइयों को लुक जारा अच्छा लगता है इसमें भी आपको स्वेट एक्सवाफरेंट में हभी वेट जारा मिलने वाले सवराज के मुकाबले और बाकी बात करें यह वह टेक्ट इसमें आपको 6000 गंटे और 6 कि इस टेक्टर को रखा गया जैसे इसमें का इसकी होस पास सिंपल निभाइगी इसमें आपको करेंगी यह 35-40 बाइब का इन देखने को मिलेगा ड्यूल डीजल फिल्टर आपको देखने को मिलेगा प्राइमरी और से केंडरी वार्टर मिल जागा गलती तेल टैक में पानी पानी अपने आप separate हो जाएगा 274 cc power sector में आपको देखने को मिलेगी टेक्टर में 3 इन्स सेलेंडर पाउर देखने को मिलेगा 1800 इंजन रिटेड आर्पियम टेक्टर में आपको देखने को मिलेगा F.E. का मतलब होता था fuel efficient और जिसमें आपको average काफी मिलती है तो अब E का जो एक और E आ गया उसका मतलब रहता है extra तो इसमें आपको average काफी देखने को मिलेगी बाकी पहले के मुकावले 274 cc power sector में देखने को मिलेगी आपको सवराज के शांदा dual tone के साथ इसमें आपको इसकल color मिलने वाला है SFC plate मिल जाएगी यहां पर अपनी PTO अगरा कि जानकर यह आपको मिल जाएगी टेक्टर में आप बात कर ले अपने platform की दोनों टेक्टरों के platform काफी comfortable है उस टेक्टर में side shift gearbox मिलेगा इस टेक्टर में आपको center shift gearbox मिलने वाला है पिछे वाले टेर में आपको option मिलेवाला 12482368 का टेक्टर में मैं आपको बात करूँ platform की सवराज की platform मुझे इतना शांदार लगता है center shift gearbox होने के बाव जुद भी इसका platform सवराज ने कुछ इस तरह से डिजाइन कर रहा है कि वह comfortable बहुत जारा फील रहता है पीछे आपको reflector, bottle holder, electricity का connection देखने को मिलेगा और 1100 kg की 1100 से लेके 1200 kg तक ये इसकी lift शमता इस तरह की है तो दोनों टेक्टर में lift की काफी बाते हैं तो आप प्लीज वीडियो का एंट से बने देगेगा अब बात कर लेजाए इस तरह में आपको single wall मिल जाएगा ट्रॉली के लिए जैसे hydraulic के लिए single distributor wall मिलने वाले तरह में आपको ये देख लिजिए platform काफी शांदार platform आपको देखने को मिलेगा छोटा steering पर होर्ण मिल जाएगा अनलोग टाइप का मिटर मिलेगा डिश्टल मिटर आपको नहीं देखने को मिलेगा 48 लिटर का fuel tank का इस tractor का backup है और tractor का खुद का कुल वज़न है 1845 kg और wheel base है 1937 multi speed PTO मिलने वाली है 540 चकर generate करेगी oil brake tractor रहेगा 8 forward 2 reverse के इस tractor में मिलने वाले है 27.80 km पर आरकीश की forward की speed है charging box भी मिल जाएगा 12 वोट का charging backup support मिल जाएगा और 10.20 की इस की back wall speed है 11.20 कुछ की सिंगल क्लच tractor रहेगा PTO horsepower की बात करे 32.6 HP की इस tractor में PTO horsepower मिलने वाली इस tractor में और dual tone के थार आपको देखने को मिलेगा अब बात कर ले यूओ की 33.80 की category की आपको टेक्टर देखने को मिलेगा दोनों टेक्टर 35-40 होसपर की category की टेक्टर है कंपनी ने उस टेक्टर में सवराज में clear नहीं करा तो उसमें category वाइज रखा है इसमें होसपर की बात के 33 होसपर के इस टेक्टर में मिलने वाला है आपको adjustable दोनों टेक्टर में hook मिलने वाला है पर hook है भी आपको महिंदरा में देखने को जादा मिलने वाला है और इस टेक्टर में आपको 248 cc power मिलेगी और सवराज में आपको 2734 cc power इसमें भी आपको सिंगल डिस्ट्रिबूटर वाल मिलने वाल है जैसे ट्रॉली वगला के लिए देख लिए दोनों ट्रेक्टर का लुक पिछे से दमदार लुक मुझे यूओ का जादा लग रहा है हैवी लुक हैवी ज़्यादा आपको बात करें है यूओ सवराज से ज़्यादा है वही है सवराज का वजन है कुल 1845 यूओ कैं 1950 के दि दोनों में इतना ट्रेक्टर का वजन का फरक है वजन भी यूओ में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा और आप हम बात करते हैं ब्रेंडिंग की और ग्राफिक्स की काफी शांदार इस ट्रेक्टर में आपको ब्रेंडिंग मिलने वाली है इस वराज के मुकाबले सिंगल टॉन के साथ कलर रहेगा फिर भी काफी शानदार है मैटलिक दोनों टेक्टर में आपको पेंट मिलने वाल है सिंगल डीजल फिल्टर हैगा टेक्टर में आपको तीन सिलेंडर पावर रहेगी इन बात इस टेक्टर की वरेंटी 6 साल की मिलने वाली है सब राज में सिर्फ दो साल की चार साल ज्यादा वरेंटी सेक्टर में आपको इंजिन की मिलने वाली है तो ये भी एक बहुत ज्यादा प्लस पोइंट रहता है टेक्टर में सिंगल ख्लच ट्रेक्टर है दोनो और 12 फर्वर्टीन रिपर्स गेर और फ्लाट्फों मिलने वाल है दोनो ट्रेक्टर में आपको पीछे वाले टायर में ऑफचिन मिलने वाल है 12-4-8-E और तेयरा-चेयर चेह एक देखने को मिलेगा बाकी आपको पीछे की बात करें तो इस टेक्टर में टेकी 100 पाउर के मुका होने के बाव जो भी इसकी लिप्टिंग जो शमता है जो है 1700 केजी देख लीजिए इतना फर्क है 1700 केजी और सवराज में आपको 1100 से लेके 1200 केजी तक ये टेक्टर काफी यांदर कंपनी लॉंच कर रहा है बहुत का पावर है इस टेक्टर में 12 वोट का चार्जिंग सपोर्ट विदाउट बॉक्स के साथ मिलेगा उसमें बॉक्स के साथ मिल रहा है अब मैं सब्सक्राइब की शर्ट अब मैं सबसे बढ़ी बात मैं आपको बताई ती स्टांग में कि मैं लास्ट में आपको बात बताऊँ एनकों कमप्रिजन में 1700 kg ये टेक्टर weight उठा सकता है और वो टेक्टर, company जैसे उनकी documentary में बात करें, तो 1100 से लेके 1200 kg तक only weight उठा सकता है ये टेक्टर उससे कुछ 500 kg ज्याधा वजन उठा रहा है, और single distributor ball में लेगा, 60 liter का fuel tank का backup मिलने वाल है, उस टेक्टर में इनकी information देखके और looking wise और काम वाइस देखके मुझे यूवो खुद को personally काफी अच्छा लगा, काफी अच्छा टेक्टर है यूवो शिरीज, एक काम्याब शिरीज या महिंदरा की और average की बात करें, तो इसमें FV double दिया तो है पर average महिंदरा की जादा ही रहती है maintenance खर्चा भी काफी डोनों टेक्टरों का कम है जब से सवराज महिंदरा के अंडर में यह तो कम है पर यूवो का इसने भी जादा है, क्योंकि महिंदरा अपने टेक्टरों का तो कुछ कमी पेशी चोड़ने हो नहीं वाली तो काफी डोनों टेक्टर ही शांदार अपनी अपनी जगा, सबकी अलग अलग पसंद रहती है मेरी पसंद मैंने आपको वीडियो में बताया है, मुझे यूवो जाद अच्छा लगा तो काफी शांदा डोनों टेक्टर हैं, आप मुझे वीडियो में जुरूर एंड में बताना कि आपको कौन सा टेक्टर अच्छा लगा, एक बर मैं फिर से कंपेरिजन कर देता हूं, सीसी पावर की बात करें, तो यूवो में आपको पिटेë पावर देखने को मिलेगी, महिद्धरा में आपको 27 HP की पिटेई पावर मिलेगी, दोनों टेक्टर में वरेंटि का काफी पार्क है, 6 साल की महिद्धरा की मिलेगी, सब आज में सिर्फ आपको 2 साल की, वीडियो कैसे लगी, प्लीज वीडियो को लाइक करना, औ और कमेंट में एंड में जरूर बताना आपको दोनों टेक्टर में कौन सा आपको ज़्यादा पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक चलने को सब्सक्राइब कर लो